How to fix Vmate verification code not receiving problem. तो दोस्तों यदि आप भी जो है अपने वीमेट अकाउंट आप खोलना चाहते हैं, खोल रहे हो, लेकिन मोबाइल से जब आप खोलते हो तो आपको यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड नहीं मिल रहा है, तो कैसे आप इसे फिक्स कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के सेटिंग्स पे जाना है। सेटिंग्स पे जाने के बाद में आपको एकदम नीचे आना है और आपको ऐप मैनेजमेंट या फिर इंस्टॉल्ड ऐप्स के नाम से शो करेगा। बेसिकली आपको एप्लीकेशन पे आना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है आपका एप्लीकेशन। यहाँ पे देखिए दोस्तों, एप्लीकेशन आपको यहाँ पे ढूंढना है। शो सिस्टम प्रोसेसेस पे कीजिए यदि आप ओप्पो चलाते हैं, या फिर ऑल एप्लीकेशन सेलेक्ट कीजिएगा, ठीक है, या फिर सिस्टम ऐप्स सेलेक्ट कीजिए। और यहाँ पे आपको ढूंढना है मैसेजेस, मैसेजेस ढूंढना है आपको यहाँ पे, मैसेजेस मैसेजेस मैसेजेस, यहाँ पे आपको मैसेजेस ढूंढना है। तो चलिए हम अपना मैसेजेस ढूंढ लेते हैं। एम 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 मैसेज आ चुका है, यहाँ पे कहाँ पे गया मैसेजेस, यहाँ पे आ चुका है, इसके ऊपर क्लिक करना है। हो सकता है कि आपको मैसेजिंग के नाम से भी शो करे। परमिशन पे चले जाइए और परमिशन पे आपको S M S, phone, storage, ये तीन आपको अलाउ रखना है। यदि ये तीन अलाउ नहीं रहेगा तब आपका बिल्कुल भी नहीं होगा, ठीक है। आपको बैक आना है। अभी बैक आने के बाद में फिर से बैक चले आइए। तो यहाँ पे मेरा क्लोज हो चुका है। चलिए फिर से वहीं पे हमें जाना है, ऐप्स पे हमें जाना है, ठीक है। इंस्टॉल्ड ऐप्स, जैसे कि मैंने कहा आपको ऐप मैनेजमेंट इंस्टॉल्ड ऐप्स के नाम से शो करेगा। तो यहाँ पे आपको जाना है। अभी जाने के बाद में दोस्तों आपको यहाँ पे अभी ढूंढना है वीमेट। तो अभी आपको यहाँ पे वीमेट ढूंढना है। चलिए हम वीमेट ढूंढ लेते हैं। वीमेट यहाँ पे है, इसके ऊपर क्लिक करना है। और अभी यहाँ पे आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको स्टोरेज यूसेज में चले जाइए, क्लियर कैशी कर दीजिएगा, बैक चले जाइए और परमिशन पे जाके ये सारा परमिशन आपको अलाउ करना है। स्पेशली आपका स्टोरेज, माइक्रोफोन ये कर दीजिएगा, ये दो कीजिएगा, बाकी करने का ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों अभी आपको जाना है वीमेट ओपन करना है। वीमेट ओपन करने के बाद में रिसेंट पे क्लिक कीजिएगा। रिसेंट पे क्लिक करने के बाद में आपको जो है यहाँ पे वेरिफिकेशन कोड मिल जाएगा। चलिए कुछ देर यहाँ पे वेट कर लेते हैं और देखते हैं कि हमें वेरिफिकेशन कोड कितने देर में आ जाता है। तो चलिए कुछ देर वेट कर लेते हैं यहाँ पे। तो दोस्तों यहाँ पे मुझे आ चुका है मैसेज वेरिफिकेशन कोड, आप देख सकते हो यहाँ पे ज़ीरो एट सिक्स वन, ये मेरा ओ टी पी है, zero eight six one, zero eight six one मैंने भर दिया। अभी मैं लॉगिन कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं जैसे ही मैं लॉगिन किया, आप देख सकते हो यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। तो दोस्तों आपको बस इतना ही करना है। ये करने के बाद में आपको वेरिफिकेशन ओ टी पी मिल जाएगा। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.